हेलो गाइस, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल एनिमे एक्सप्लेन्स पर। अब ये वाला एपिसोड पूरा देखना बहुत ज़्यादा मजा आएगा इस एपिसोड में। तो चलिए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि पिछले एपिसोड में हमने देखा था, मुंह और उसके डैड में आज लड़ाई होने वाली है, बहुत भयंकर वाली, और आज फैसला होके ही रहेगा कि कौन जीतता है और कौन हारता है। लेकिन यहाँ पर मुंह के डैड के पास एडवांटेज रहता है क्योंकि उनके पास एक एंसेस्टर का डिवाइन वेपन रहता है जो कि बहुत ताकतवर है और उसकी वजह से उनकी पावर भी बहुत ज़्यादा बढ़ रही होती है। लेकिन मुंह भी कहाँ पीछे हटने वाला था, वो भी अपनी स्वॉर्ड को बाहर निकाल लेता है। और अब मुंह के डैड यहाँ पर लगातार उस पर हमला करते हैं बहुत ही स्पीड के साथ, लेकिन ये भी कम नहीं होता है, ये भी उन सारे हमलों को ब्लॉक करता जा रहा होता है उसी स्पीड के साथ। दोनों बहुत ही अच्छा लड़ रहे होते हैं। मुंह सोच रहा होता है कि आखिर ये क्या हो रहा है, उनकी पावर और भी ज्यादा बढ़ती जा रही है, वो तो कम होने का नाम ही नहीं ले रही, मुझे कुछ ना कुछ तो इस वेपन का करना ही पड़ेगा, नहीं तो आगे दिक्कत हो सकती है। इधर उसके डैड भी खुश होते हैं और कह रहे होते हैं हाँ तुम पहले से ताकतवर हो गए हो, लेकिन देख, देखना पड़ेगा आखिर तुम कब तक मेरे हमलों को ऐसे ही ब्लॉक करते रहोगे। फिर दोनों में लड़ाई वापस से शुरू हो चुकी होती है। अब मुंह भी भारी पड़ रहा होता है अपने डैड के ऊपर। इन दोनों की लड़ाई देखकर अंकल कह रहे होते हैं मास्टर, मास्टर और यंग मास्टर दोनों एक दूसरे का साथ अच्छी तरीके से टक्कर दे रहे हैं, लेकिन यंग मास्टर इतनी कम उम्र में मास्टर को ऐसे टक्कर दे रहे हैं, ये तो सचमुच कमाल का, उनका ऑफेंस और डिफेंस बहुत ज्यादा ही अच्छा है। क्योंकि आपको पता है ना, मुंह के डैड हेवन रैंक में ही लगभग उनकी पावर है, तो उनके अटैक से बचना इतना ज्यादा आसान भी नहीं है। लेकिन अगर आप लोग मुंह की आंखों को ध्यान से देखें तो वो काफी ज्यादा काम है, पैनिक बिल्कुल भी नहीं कर रहा, अच्छी तरीके से रिस्पॉन्स कर रहा है, भले वो अटैक हो या फिर डिफेंस हो। वो बस मौके की तलाश में है कि जैसे ही उसे मौका मिले वो अपने डैड पे हमला कर देगा। और जैसा कि उसे अभी ये वाला मौका मिला है, वो तुरंत ही अपने डैड पे हमला करता है। लेकिन इसके डैड भी बहुत ज्यादा सतर्क रहते हैं, इन्हें पता चल चुका होता है, वो भी हमला करते हैं, ये भी हमला करता है, दोनों का हमला टकराता है, फिर दोनों पीछे हट चुके होते हैं। इसके डैड काफी खुश होते हैं, वो इसलिए क्योंकि मुंह अभी तक उस रैंक तक पहुंचा नहीं था, लेकिन फिर भी ये अपने डैड को टक्कर दे रहा है जो कि इतने बड़े पोजीशन पे, बहुत अच्छी बात है। अब इसके डैड करने जा रहे होते हैं एक बहुत ही ताकतवर हमला स्पेयर का, वो हटता नहीं है और फिर उस जगह पर होता है एक बहुत बड़ा धमाका। लेकिन जब धुआं छटता है तो हम दिखाया जाता है कि मुंह उसके अंदर से ही हमला करता है, उसके डैड बच चुके होते हैं। वो काफी खुश होते हैं कि उनका बेटा बहुत ज्यादा प्रोग्रेस कर चुका है, वो ऐसे ऐसे हमले कर पा रहा है, काफी कमाल की बात है। जब पूरी तरीके से धुआं हटता है तो हम देखते हैं कि मुंह बच चुका होता है, वो अपनी सील्ड बना लेता है, लेकिन इसे चोट बहुत जोर की लगी होती है। अभी अभी इसने जो हमला किया था और इसके डैड ने जो इसके हमला किया था, उस शील्ड में ही इसकी ज्यादातर एनर्जी जा चुकी है। अब इसके पास ज्यादा काई एनर्जी नहीं बची है। उसके डैड उसे जरा ही मौका नहीं दे रहे थे, वो तुरंत ही वो के पास पहुंच जाते हैं और कह रहे होते हैं मेरे प्यारे बेटे, अगर आज तुम मेरे से जिंदा बच गए मेरे हाथों से, तब तो ये बहुत अच्छी बात रहेगी, हम दोनों साथ मिलकर मू फैमिली की ग्लोरी को वापस से बढ़ाएंगे। लेकिन ऐसा होना बहुत ज्यादा मुश्किल है, वो लगातार उसमें हमला करते जा रहे होते हैं। वो अभी सिर्फ डिफेंस ही कर पा रहा होता है क्योंकि उसकी एनर्जी आधा से ज्यादा खत्म हो चुकी होती है। उसका डैड पूरा हमला कर रहा होता है। अब इधर आ चुका होता है स्वॉर्ड को गुस्सा, वो कह रही होती है कि आखिर ये बूढ़ा क्या बकवास की बातें कर रहा है, तुम, तुम हटो तो मुझे तुम्हारी बॉडी के ऊपर कंट्रोल लेने दो, मैं अभी तुरंत चुटकी बजाते ही उसे मार दूंगी। लेकिन वो कह रहा होता है कि नहीं नहीं प्लीज स्वॉर्ड, ऐसा बिल्कुल भी मत करना, मैं मैं खुद उसे मारना चाहता हूँ। आखिर मैंने छह महीने के लिए ट्रेनिंग क्यों की थी? इतनी ज़्यादा कड़ी ट्रेनिंग मैंने इसे खुद से हराने के लिए की थी और अगर मैं आपकी पावर पर हर बार हर बार निर्भर रहूँगा, तब जब मैं खतरे में पड़ूँगा, तब मैं कुछ भी नहीं कर पाऊँगा। इसलिए मैं कह रहा हूँ, प्लीज़ आप टेंशन मत लीजिए, मैं इस सिचुएशन को तुरंत ही हैंडल कर लूँगा और इसे तुरंत ही खत्म भी कर दूँगा। अब मैं हमला करूँगा इसके ऊपर, आप बस आराम से रहिए। अगर स्वॉर्ड ने सही में इसकी बॉडी के ऊपर टेक ओवर कर लिया तो इसके डैड के टुकड़े टुकड़े कर डालेगी। उसके डैड आ रहे होते हैं और कह रहे होते हैं, क्या हुआ? हार मान गया क्या? आखिर तुम खुद से ही बातें क्यों कर रहे हो? अब मुँह को याद आ रहा होता है कि उसके मास्टर ने उसे एक स्पेशल टेक्निक सिखाई थी। वो टेक्निक तो एक है, लेकिन उसमें पाँच अलग अलग टेक्निक मिक्स है। जैसा कि सबसे पहला जो टेक्निक था वो होता है ये शील्ड वाला, और दूसरे बाकी सारे टेक्निक्स आपने पहले भी देखे हुए हैं, जैसे एक ईगल वाला वो टेक्निक करता है। इस टेक्निक को करने के लिए इसे पाँच अलग अलग टेक्निक्स को कंबाइन करना पड़ेगा, लेकिन इसमें से दो टेक्निक ये अभी तक ट्राई नहीं किया है, तीन टेक्निक इसने ट्राई कर लिए हैं, तो ये अभी पूरे टेक्निक को इस्तेमाल नहीं कर सकता है। इसीलिए ये अपना जो ड्रैगन मूव होता है, बिल्कुल ड्रैगन की तरह इधर उधर हिलते डुलते जा रहा होता है। अंकल कह रहे होते हैं यंग मास्टर के मूव्स तो बिल्कुल किसी ड्रैगन की तरह लग रहे हैं, सुपर फास्ट और अनप्रेडिक्टेबल फुटवर्क काफी कमाल का है। उसके टीचर कह रहे होते हैं कि ऐसा हो सकता है कि ये मास्टर्स की स्किल को इमिटेट कर रहा है। वो अपने डैड के चारों तरफ घूम रहा था ताकि वो उन्हें कंफ्यूज कर सके। और अंकल कह रहे होते हैं कि भले ही यंग मास्टर ने अपनी ये नई टेक्निक क्यों ना इस्तेमाल की हो, लेकिन फिर भी मास्टर के पास एबिलिटी है, टेक्निक से ज़्यादा बढ़कर है। उसके डैड को गुस्सा आ रहा था, वो कह रहे होते हैं तुम मेरे सामने ये बच्चों वाले खेल खेलने वाले हो। वो पूरा ड्रैगन की तरह आगे पीछे जा रहा होता है और अपने डैड पे हमला करता है, लेकिन उसके डैड सही में ताकतवर थे, वो अपने एक ही हमले में इसे ही वापस गिरा देते हैं। अंकल कह रहे होते हैं कि देखा, जैसा मैंने तुमसे कहा था, भले ही यंग मास्टर कितने भी ज़्यादा ताकतवर क्यों ना हो गए हो, पहले से बहुत ही ज़्यादा चेंज क्यों ना हो गए हो, लेकिन वो हारेंगे ही, क्योंकि उन दोनों के रैंक के बीच में बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस है। और आगे जो आउटकम निकलेगा वो तो आगे चलकर ही पता चलेगा कि कौन क्या नया टेक्निक इस्तेमाल होता है या फिर नहीं, लेकिन मास्टर के जीतने के चांस ज़्यादा है, यंग मास्टर हार जाएँगे। और वैसे भी यंग मास्टर अभी तक सिर्फ ब्लैक रैंक में ही पहुंचे हैं, तो इतनी ताकतवर वो एबिलिटी दिखा रहे हैं तो ये बहुत ही ज़्यादा कमाल की बात है। लेकिन मैंने जैसा कि कहा, अगर वो इतनी पावरफुल पावरफुल अटैक्स कर रहे हैं तो उसके लिए उनकी काई एनर्जी भी बहुत जल्दी जल्दी खत्म हो रही होगी, और यंग मास्टर इसके लिए ज़रा भी तैयार नहीं है क्योंकि वो नए नए हैं। और रही बात मास्टर की, तो मास्टर बहुत ही ज़्यादा एक्सपीरियंस खिलाड़ी है, उन्होंने आज तक बहुत सारी जंग लड़ी है, बहुत सारे दुश्मनों से भी उन्होंने लड़ाई की है, तो उनके लिए ये सब मैनेज करना ज़्यादा मुश्किल बात नहीं है। अब देखो कुछ भी हो, लेकिन यंग मास्टर की एनर्जी खत्म हो चुकी है और वो ज़्यादा लड़ नहीं सकते हैं। बात बिल्कुल सही होती है क्योंकि अब वो ठीक से खड़ा भी नहीं हो पा रहा था, उसका पूरा शरीर कांप रहा था। उसके डैड आ रहे होते हैं और कह रहे होते हैं, हाँ अब मैंने तुम्हारी असली कैपेबिलिटी को पहचान लिया है। अब मैं ये बात शान से कह सकता हूँ कि हमारी मू फैमिली में कोई भी ऐसा बंदा नहीं है जो कि कमज़ोर है, क्योंकि अब तुम भी ताकतवर बन चुके हो। मैं मैं मुझे पता है कि मैंने तुम्हारे ब्लड स्लेव ब्लड लाइन को मिसजज कर लिया है, तुम अपनी हार क्यों नहीं मान लेते हो और मुझे वापस से अपने डैड पहचान लो। मैं तुम्हें वापस से मू क्लैन में ले लूंगा और तुम्हें मू क्लैन के सीक्रेट मार्शल आर्ट टेक्निक सिखाऊंगा, जिससे तुम और भी ज्यादा पावरफुल बन जाओगे। मुंह कहता है कि तुम अपना मुंह बंद रखो, तुम्हारे जैसा एक बेकार आदमी कभी भी बाप कहलाने के लायक नहीं हो सकता है, मैं तुम्हें कभी भी अपना बाप नहीं मानने वाला हूँ। ये हंस रहे होते हैं और कह रहे होते चलो देख लिया जाए, वैसे मुझे पूरी उम्मीद है कि तुम मेरे इस आखिरी हमले को नहीं झेल पाओगे और तुम मारे जाओगे, चलो कोई भी बात नहीं है। मुंह सोच रहा होता है कि थक तेरी की, ये ब्लैक रैंक का लिमिटेशन है, मेरी बॉडी की एनर्जी भी खत्म हो गई है और मैं हिल भी नहीं सकता हूँ।
मैंने उस स्पेयर की पावर को अंडरस्टिमेट किया, मुझे पूरी तरीके से पता नहीं था कि वो स्पेयर इतना ज़्यादा पावरफुल है। अब मैं क्या करूँ, क्योंकि वो हिल भी नहीं सकता था। और स्वॉर्ड कह रही होती है कि धत्तेरी की, क्या ये हश्र होने वाला है? वो कह रहा होता है कि अब इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है, क्योंकि वो मैं हूँ, मुझे वो हमला सहना ही पड़ेगा, भले ही मैं हार क्यों ना जाऊँ, मेरे पास थोड़ी ही सी स्ट्रेंथ क्यों ना बची हो, लेकिन मैं उसके सामने अपना सर तो बिल्कुल भी नहीं झुकाने वाला हूँ। मैं अपने वादे का पक्का हूँ और मैंने अपने मास्टर से वादा किया था कि मेरे ब्लड लाइन के जितने भी लोग हैं मैं उन सभी को बचा कर ही रहूंगा, किसी को भी नहीं मुसीबत में आने दूंगा। मैंने स्वॉर्ड से वादा किया था कि मैं और भी ज़्यादा पावरफुल बन जाऊंगा और इतना ज़्यादा पावरफुल बनूंगा ताकि फ्यूचर में चलकर तुम्हारी बॉडी को वापस से रिकंस्ट्रक्ट कर सकूं। साथ ही साथ मैंने मॉम से भी वादा किया था कि मैं उन्हें इस नर्क से बचाने के लिए ज़रूर आऊँगा, मैं अपने वादे को पूरा करूंगा, भले ही मेरे शरीर का आखिरी कतरा भी क्यों ना लग जाए, लेकिन मैंने जो वादा किया है मैं उसे निभा कर ही रहूंगा। इतनी आसानी से तो मैं हार नहीं मानने वाला हूँ। फिर अचानक से उसकी स्वॉर्ड में कुछ होने लगता है और फिर हमें दिखाया जाता है कि उसकी जितनी भी एनर्जी गई होती है वो वापस से रिकवर हो रही होती है। स्वॉर्ड हमें बता रही होती है कि जितनी भी काई एनर्जी पहले स्वॉर्ड ने मुंह से ली थी वो सारी एनर्जी अब मुंह के पास वापस आ रही है। हालांकि जो स्वॉर्ड है उसका ब्लैक अब्यास स्वॉर्ड पे कंट्रोल है, लेकिन आज पता नहीं आज पहली बार ऐसा हुआ है कि जो ब्लैक अब्यास है वो अपनी मर्जी से एनर्जी को वापस लौटा रहा है और मैंने कभी एक्सपीरियंस नहीं किया है। वो कहता है क्या आपने ये कभी भी एक्सपीरियंस नहीं किया इससे पहले? स्वॉर्ड बताने लगती है कि ये जो ब्लैक अब्यास स्वॉर्ड है इसे गॉड टायर वेपन ऐसे ही नहीं कहा जाता है। वो इसलिए नहीं क्योंकि ये बहुत ज़्यादा शार्प है और किसी भी चीज़ को काट सकती है या फिर बहुत ज़्यादा ताकतवर है। ऐसा इसलिए है क्योंकि इस स्वॉर्ड में भी अपना कुछ दिमाग होता है। ये जब चाहे तब काई एनर्जी को ले सकती है दूसरे बंदों से और फिर वापस से उसे ट्रांसफर भी कर सकती है। लेकिन जो ट्रांसफर वाला सीन होता है वो बहुत ही ज़्यादा रेयर केस होता है। जब पहली बार ये गॉड अब्यास स्वॉर्ड को बनाया गया था तब ये पहले एक heaven tier normal ordinary sword जैसा ही था, लेकिन धीरे धीरे कर कर ये अपने आप में बदलाव लाते गया लाता गया और फिर एक गॉड टायर वेपन बन गया वक्त के साथ साथ। और मुझे ऐसा लगता है कि ब्लैक अब्यास ने तुम्हें पूरी तरीके से अपना मास्टर मान लिया है। मूटियान, तुम बहुत ज़्यादा लकी हो, मैं भी तुम्हें रिकॉग्नाइज करती हूँ। अब मैं ये बॉडी तुम्हारे हाथों में छोड़ रही हूँ, तुम्हें जो करना है तुम वो कर सकते हो। अब मैं अपनी मर्जी से आना जाना नहीं करूंगी। वो कहता है आपका बहुत बहुत शुक्रिया। अब पूरी काई एनर्जी इसके अंदर फ्लो हो रही होती है। अब वो ये स्पेशल टेक्निक कर सकता था क्योंकि पहले इसे स्पेशल टेक्निक करने के लिए बहुत ज़्यादा काई की ज़रूरत थी, लेकिन अब वो सारी एनर्जी इसके अंदर वापस आ चुकी है। उसके फादर पीछे मुड़ते हैं और कह रहे होते हैं तो तुम जिंदा हो और अभी भी एक स्किल को छुपाने की कोशिश कर रहे हो। अब उसके फादर एक बहुत ही ताकतवर हमले का इस्तेमाल करने जा रहे थे। ये हमला इतना ज़्यादा पावरफुल होता है कि जो इसका यूज़ करता है उसे भी थोड़ा बहुत डैमेज पड़ता है, जान जाने की भी खतरा हो सकता है। इसीलिए ये स्किल बहुत ही ज़्यादा पावरफुल है और जिसके ऊपर पड़ता है उसका तो खटिया खड़ी हो जाता है। ये कह रहे होते हैं कि तुम इसे अपने फादर की तरफ से पनिशमेंट समझ सकते हो। तुम अपनी इस बेकार सी ग्लोरी के लिए अपने आसपास जितने भी घिरे लोग हैं उन सभी को चोट पहुंचाना चाहते हो, एक बार नहीं वो भी बार बार, और मुझे लेक्चर दे रहे हो कि एक अच्छा इंसान क्या होता है और मेरे पास क्या क्वालिफिकेशन है या फिर नहीं है। बच्चे, तुम्हें नहीं पता है कि मैंने क्या क्या खोया है। भले ही मैं अपनी ग्लोरी को वापस से नहीं बढ़ा सकता हूँ, लेकिन तुम कभी भी नहीं समझ पाओगे इस पावर को हासिल करने के लिए मैंने क्या क्या नहीं किया है। इनकी पावर अब सही में बहुत ज़्यादा होती है। अंकल भी कह रहे होते हैं कि लगता है मास्टर सचमुच अब तो यंग मास्टर को मारने की ही फिराक में, कोई भी अब रोक नहीं सकता है उन्हें। अब मैं तुम्हें दिखाता हूँ कि आखिर असली पावर किसे कहती है। तुम बहुत ज़्यादा जिद्दी हो, तुम्हारा ना ही रहना यहाँ पर सबसे बेहतर रहेगा, इससे मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता है। लेकिन अब मुँह भी तैयार रहता है अपने सबसे पावरफुल हमले के लिए, जो इसे इसके मास्टर ने सिखाया होता है। तो जल्दी करो, वीडियो पे एक हज़ार लाइक कर दो, एक हज़ार लाइक कर दोगे तब अगला एपिसोड तुरंत ही आ जाएगा, ठीक है। फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए।